नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों N T U G C NET J R F Hindi exam analysis करेंगे जो थर्टीन नवंबर 2020 को इवनिंग शिफ्ट वाला हुआ था और उसमें लगभग जितने प्रश्न पूछे गए थे उनमें से जो प्रश्न याद थे उनमें से लगभग पचास प्रश्नों को आपके बीच में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आप सब लोगों को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। उम्मीद करते हैं कि आप स्वस्थ होंगे और आपका परिवार भी सुखी और खुशहाल होगा। तो अब हम देख लेते हैं कि जो प्रश्न पिछले कल एग्जाम में पूछे गए थे वो कौन-कौन से थे शाम वाली शिफ्ट में। तो देखिए, जो पहला प्रश्न पूछा गया था, पंचविडाल में जो शामिल चीज़ें हैं वो कौन सी नहीं है पूछी गई थी, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार। तो इसमें जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास था, देखिए उसका जो प्रकरण टू था, जो आदिकालीन आदिकाल का था अपभ्रंश काव्य, तो उसमें से ये पंक्तियाँ ली गई थी। देखिए, का तरवर पंच विडाल जो लुईपा की पंक्तियां हैं उनमें उन्होंने माना है कि कौन सी तीन चीज़ें उसमें, कौन सी एक चीज़ उसमें शामिल नहीं थी। तो ये ये चीज़ें उसमें थी और इनके अलावा जो चीज़ उसमें नहीं थी, देखिए वो आपने उत्तर उसका सही करना था। आलस्य, हिंसा, काम, चिकित्सा, मोह। तो दोस्तों पेपर कैसा था ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ताकि हम थोड़ा और एनालिज एनालिसिस कर पाएँ कि किस तरीके का पेपर आया हुआ था और क्या जो हमारी परसेंटेज या कट ऑफ जाने की संभावना होगी। तो देखिए, पहला प्रश्न जो इस तरीके था कि पंचविडाल में शामिल कौन सी चीज़ें नहीं हैं। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं कि क्या था। एक प्रश्न इस तरीके से पूछा गया था कि भारतेंदु के प्रहसन कौन-कौन से हैं। तो जैसे उसमें देखिए एक भारत दुर्दशा भी था, लेकिन भारत दुर्दशा जो था वो क्या था, नाट्य रासक था, ठीक है। फिर वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती, ये क्या है, ये इनका प्रहसन है, और साथ ही साथ अंधेर नगरी भी इनका क्या है, प्रहसन है। तो ये दो इसके सही उत्तर होने थे। अगला देखिए, उसके बाद ही था कि बिंबवादी कौन था। तो इसमें से जो जो विकल्प थे उसमें था जैसे जॉर्ज लुकास थे और एक और था कोई, है ना, तो वो क्या थे, वो आपके मार्क्सवादी थे, ठीक है। लेकिन जो एजरा पाउंड है देखिए ये क्या है, ये बिंबवादी था, क्लियर है। इसके अलावा अगला जो प्रश्न है देखिए वो है रम्य कल्पना से संबंधित कुछ प्रश्न पूछा गया था। शायद ये मिलान के लिए था कि किस तरीके से था, एग्जैक्ट इसमें याद नहीं आ रहा है किस तरीके से था, लेकिन रम्य कल्पना जो दी थी वो किसने दिया था, कॉलरिज ने दिया था। अगर आपका ये वाला मिलान हो जाता था तो पूरा का पूरा प्रश्न उससे निकल जाता था। तो ये तो हो गया चौथा। उसके बाद देखिए एक प्रश्न इस तरीके से पूछा गया था, अमृतलाल नागर जी के उपन्यासों का सही क्रम आपने बताना था। तो ये ये उपन्यास दिए थे और मैंने क्रम वाइज वहाँ पर रख दिए हैं कि सुहाग के नूपुर उन्नीस सौ साठ में लिखा था, मानस का हंस उन्नीस सौ बहत्तर में, खंजन नयन उन्नीस सौ इक्यासी में, पीढ़ियाँ उन्नीस सौ नब्बे में। क्लियर है दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, कहानी के पात्रों का मिलान करने को आया था और उनमें से एक जो आपकी कहानी की पात्र थी वो मालती थी और मालती गैंग्रीन की गैंग्रीन कहानी की पात्र है। और गैंग्रीन किसकी है, अज्ञेय की है। ठीक है, तो इस वाली पात्र से भी अगर आपने एक इसको मिला लिया था तो पूरा का पूरा आपका पूरा प्रश्न क्लियर हो जाना था। तो मतलब कुछ एक प्रश्न ऐसे थे जो जो इजीली याद रह सकते थे और इजीली उनको कर भी हम सकते थे। ठीक है, तो ये था। नेक्स्ट है देखिए लोक रंगमंच आया था मिलान के लिए। शायद ये प्रश्न रिपीटेड था क्योंकि पहले भी इस तरीके से प्रश्न कई बार एक बार पूछा गया है कि जो जो भी हमारे लोकनाट्य हैं उनको पूछा गया था। तो देखिए इसमें सांग जो था वो हरियाणा का था, नौटंकी उत्तर प्रदेश, माच मध्य प्रदेश और एक शायद कुछ और था, तो वो भी आप उसको देख लें कि अगर इस तरीके से आपने सही मिलान किया होगा तो आपका क्वेश्चन डेफिनेटली सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए फिर आता है आपका दलित जो आत्मकथाएं थी उनको क्रम से रखना था। तो सबसे पहले उसमें अपने अपने पिंजरे जो मोहनदास नैमिष राय की थी वही आनी थी उन्नीस सौ पचानवे में। फिर जूठन जो ओम प्रकाश वाल्मीकि की है उन्नीस सौ संतानवे। उसके बाद मुर्दहिया, हालांकि यहाँ पर मुर्दहिया हो गया है, इसको आप ठीक कर लीजिएगा। मुर्दहिया 2010 में थी, ये तुलसीराम की आत्मकथा है। उसके बाद शायद मणिकर्णिका पूछा था या कुछ और पूछा था, लेकिन वो अंत में ही था, इस तरीके से था कुछ। मतलब सबसे पहले क्या आना था, अपने अपने पिंजरे 1995 में जो मोहनदास नैमिष राय वाली आत्मकथा थी वही सबसे पहले उसमें आनी थी। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए अवध प्रांत के किस गांव से गोदान के होरी का संबंध था। तो ये बेलारी गांव था, है ना। गोदान उपन्यास से ये पूछा गया था प्रश्न होरी से कि वो किस गांव से था, जबकि जो साहूकार दूसरा था जहां पर वो काम करने जाता था वो कहाँ था, सेमरी से था। ठीक है, तो ये कौन से है, बेलारी से है। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए माता पिता के रिश्ते से परेशान बालक के मन को चित्रित करने वाला उपन्यास, कुछ इस तरीके से एग्जैक्ट मैं ये नहीं कह सकता कि यही वाला प्रश्न पूछा था, लेकिन प्रश्न इस तरीके से ही पूछा गया था कि बालक के मन को चित्रित करने वाला उपन्यास जो माता पिता के रिश्ते से तनाव, मतलब इस तरीके से, तो उसका जो सही उत्तर होना था देखिए वो आपका बंटी होना था। और ये वाला प्रश्न हमने अच्छे से डिस्कस भी किया था और गोदान उपन्यास से भी संबंधित जो रिलेटेड प्रश्न थे वो भी Hindi Sahitya warta चैनल में हमने अच्छे से उनको पढ़ा था। ठीक है दोस्तों, उसके बाद देखिए पत्रिकाओं का मिलान करने के लिए आया था, उसमें से जो पत्रिकाएं स्मरण रहीं वो हैं आनंद कादम्बिनी और, और समालोचक। तो ये आनंद कादम्बिनी किसकी थी, प्रेमघन की थी, और चंद्रधर शर्मा गुलेरी की क्या थी उसमें से समालोचक थी। दो कोई और थी, अगर एक भी आपको इनमें से आ जाती तो प्रेमघन अगर आपको आ जाती तो सारा का सारा प्रश्न आपका उससे क्लियर हुआ हो रहा था। ठीक है, तो पत्रिकाओं से भी देखिए इस पर प्रश्न पूछ लिया पूछ लिया गया था। नेक्स्ट देखिए बोलियां और उपभाषाओं का मिलान। तो बोलियां और उपभाषाएं देखिए जो हमने अपने लेक्चर में करवाई थी वही आई थी, है ना, कि जो पूर्वी हिंदी की कौन कौन सी बोलियां हैं या फिर बिहारी की कौन कौन सी हैं, राजस्थानी की पूछा था, और एक शायद पश्चिमी हिंदी से भी पूछी गई थी कि कौन सी बोली इनमें से है। तो छः में से एक थी, थी शायद कन्नौजी या बुंदेली, इनमें से थी शायद। लेकिन ये भी आपको अगर याद होती तो ये बहुत इजी प्रश्न था कि सीधे पूछा गया था कि उनको आपने मिलान करना है बोलियों को, हमेशा ये प्रश्न पूछा जाता है।
और देखिए नेक्स्ट जो प्रश्न था कि फारसी का कौन सा शब्द नहीं है, तो विकल्प थे आपके फीस, दाग, दाग था या दगा था, तो ये देख लेना है, औरत या फिर नीलम। तो इनमें से थे, इनमें से कौन सा फारसी का शब्द है, तो दोस्तों आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि इस प्रश्न के उत्तर में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है, ठीक है। तो ये आप क्लियर कर सकते हैं अगर आप किसी को मालूम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए 1936 में जो रचित रचनाएं, तो चार रचनाएं पूछी गई थी, उनमें से ये बताना था हमने कि कौन सी दो रचनाएं 1936 में रची गई हैं, तो कामायनी और राम की शक्ति पूजा। हालांकि जो अन्य थी वो उससे पहले की हैं, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर क्या होना था, कामायनी और राम की शक्ति पूजा। नेक्स्ट है देखिए हरिवंश राय बच्चन की जो आत्मकथाएं थी उसका जो प्रथम भाग कौन सा है, कि किस शीर्षक से उन्होंने पहला जो उसका भाग का प्रकाशन किया था हरिवंश राय बच्चन जी का। तो यहाँ देखिए क्या भूलूं क्या याद करूं, यही था उनका जो पहला जो उन्नीस सौ उनहत्तर में आया था, जबकि दूसरा था नीड़ का निर्माण फिर उन्नीस सौ सत्तर, बसेरे से दूर उन्नीस सौ अठहत्तर और दश द्वार से सोपान तक उन्नीस सौ पचासी। तो चार भागों में उसको इन्होंने विभक्त इसको किया हुआ था, ठीक है, आत्मकथा को। नेक्स्ट है देखिए संसद से सड़क तक में कितने आदमियों का वर्णन है, मतलब इस तरीके से था प्रश्न कि संसद से सड़क तक में धूमिल ने कितने आदमियों को वो किया है, ठीक है। तो इसमें से तीन आदमी देखा ना, वो बोलता है कि एक इंसान रोटी बेलता है, एक इंसान रोटी से रोटी खाता है, है ना, और एक तीसरा इंसान है जो न रोटी बेलता है न बनाता है वो खाता है, मतलब इस तरीके से कुछ मेरे देश की संसद मौन है, वो तीसरा आदमी कौन है। तीन आदमियों का इसमें क्या है जिक्र किया गया है, किसके द्वारा, सुदामा पांडे धूमिल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए मिलान करने के लिए आया था, ये भी ज़मीन पक रही है और आत्महत्या के विरुद्ध, और कुछ और दो रचनाएं और थी मे भी किसकी, ये भी याद एग्जैक्ट तरीके से नहीं हो पा रहा है, लेकिन ये भी आपको अगर एक आदि मैच हो जाती है आपकी तो वो सही निकल जाना था। ज़मीन पक रही थी केदारनाथ सिंह, आत्महत्या के विरुद्ध रघुवीर सहाय, तो ये वाला प्रश्न भी मिलान में पूछ लिया गया था। नेक्स्ट देखिए जिस जिस किसका उच्चारण स्थान दंत है, तो देखिए उच्चारण स्थान से बहुत सिंपल प्रश्न पूछा गया था, है ना। जो ड और हड़ थे उसमें भी क्या था, उसमें आपका मूर्धा होना था, लेकिन द और ध, तो इसके लिए देखिए हमने उच्चारण स्थान वाले भी ये भी हमने अच्छे से डिस्कस किया हुआ था, जो हमारे व्याकरण वाली लेक्चर्स थे उसमें हमने देखा है कि इनके उच्चारण स्थान क्या होते हैं, ऋतुलसनाम दंत। तो इस तरीके से आपको एक ट्रिक मैंने बताई थी कि उस तरीके से इनको याद रखते हैं, तो उसके अंतर्गत हमने ये सारी की सारी चीज़ें क्या हैं डिस्कस की हुई हैं, ठीक है। तो इन दोनों का उच्चारण स्थान क्या था, दंत था। नेक्स्ट देखिए क्रम से रखने को बोला गया है कि यथार्थवाद, विखंडनवाद, संरचनावाद, उत्तराधुनिकतावाद। तो इनमें से सबसे आखिर में उत्तराधुनिकतावाद ही होना था, पहले शायद आपका यथार्थवाद और उसके बाद संरचनावाद, फिर विखंडनवाद, फिर उदार आधुनिक उत्तराधुनिकतावाद, इस तरीके से होना चाहिए था ये। अगर इसका कुछ और उत्तर है दोस्तों तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर वो भी बता सकते हैं कि इनका सही क्रम किस तरीके से हो सकता है।
आपको लगता है कि मुझसे कुछ प्रश्न गलत हुए हैं तब भी आप मुझे बता सकते हैं, और अगर आपको लगता है कि इसके अलावा भी कुछ और प्रश्न थे जो आपको याद हैं, है ना, तो आप भी वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ताकि हम पेपर को और अच्छे तरीके से क्लियर क्लेरिफाई कर पाएँ कि किस तरीके का पेपर था और कितना जो हमारा इस बार कट ऑफ जाने वाला है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं। तो ये वाला प्रश्न भी बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है, एक बार फिर से इसको इस बार पूछा गया था देखिए। और ये वाली पंक्ति भी हमने अच्छे से आचार्य रामचंद्र शुक्ल के कथनों में डिस्कस की हुई है कि शुक्ल ने ये कथन किसके लिए कहा था, विद्यापति के लिए कहा था। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, नारी का आकर्षण पुरुष को पुरुष बनाता है, यह कथन किस नाटक का है। तो ये वाला कथन भी हमने डिस्कस किया हुआ था कि ये किसका है। देखिए ये तो ये है लहरों के राजहंस का, जो हमने मॉक टेस्ट किए थे उसमें हमने इस प्रश्न को रखा था और वहीं से देखिए ये प्रश्न पूछ लिया गया था कि ये किस नाटक का है। तो ये सुंदरी का कथन है देखिए लहरों के राजहंस में से। ठीक है, तो सही उत्तर इसका क्या होना था, लहरों के राजहंस। ठीक है, देखिए फिर माखनलाल चतुर्वेदी की जो रचनाएं पूछी थी कि कौन सी उसमें है और कौन सी नहीं है। ठीक है, तो जो थी इनकी देखिए हिमकरीटनी और हिमतरंगिणी, तो दोनों विकल्पों में थी, तो सही विकल्प आपका यही होने थे कि जिसमें ये दो पंक्तियाँ आपको, ये दो रचनाएं आपको मिल जाती, तो उसमें ही क्या था आपका माखनलाल चतुर्वेदी की रचनाएं थी। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, राम कवि नहीं है। तो देखिए इसमें जो बहुत सारे विकल्प दिए गए थे, हालांकि कुछ नाभादास की ओर जा रहे थे, लेकिन नाभादास ने जो भक्तमाल लिखी है देखिए उसी में राम के चरित्र का या दिनचर्या का वर्णन उसमें मिलता है, तो राम नाभादास नहीं होना था, अग्रदास भी तो नहीं था, अग्रदास भी क्या है राम कवि हैं। फिर स्वामी हरिदास था, तो स्वामी हरिदास इसमें विकल्प में होने चाहिए थे, और एक और थे इनके साथ कोई, वो भी इनके साथ आने थे। ठीक है, तो ये है आपके राम कवि नहीं है, तो ये कृष्ण कवि थे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए लाला मदन मोहन किस उपन्यास में है। तो ये वाला प्रश्न भी रिपीट हो गया था इस बार कि लाला मदन मोहन का जिक्र किस उपन्यास में आता है, या तो आपका परीक्षा गुरु, परीक्षा गुरु यहाँ पर थोड़ा गलत हो गया दोस्तों, इसको आप ठीक कर लीजिएगा, परीक्षा में बड़ी की मात्रा लगेगी। ठीक है, तो ये वाले पात्रों से संबंधित बहुत सारे प्रश्न पूछे गए थे, राग दरबारी उपन्यास के पात्रों के बारे में पूछा गया, तमस के उपन्यासों के पात्रों के बारे में पूछा गया था, तो अधिकतर जो पात्रों के बारे में प्रश्न पूछे गए थे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए पात्र उपन्यास के मिलान, देखिए जो उपन्यास के पात्र थे उनका मिलान, जैसे मुराद अली तमस, तो ये अगर आपको याद होता तो सारा का सारा उसमें मिल जाना था। ठीक है, जो जो चीज़ें याद थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं, और जो आप कुछ एक लोगों से पता करके चली हैं तो वहाँ से हमें इस तरीके से मालूम हुआ कि प्रश्न किस तरीके से पूछे गए थे। ठीक है, तो ये आपका मुराद अली तमस से था, इसके अलावा और जो जो पात्र थे उनका मिलान ईजिली हो जाना था। नेक्स्ट देखिए रामविलास शर्मा की रचनाएं। तो देखिए रामविलास शर्मा की जो दो रचनाएं उसमें थी वो थी प्रेमचंद और उनका युग, और दूसरा था परंपरा का मूल्यांकन, इस तरीके से थी शायद कुछ, तो वो दोनों किसकी थी, रामविलास शर्मा की थी। ठीक है, जो दो उसकी क्या थी वो नहीं थी। नेक्स्ट देखिए कालक्रम के अनुसार प्रश्न पूछा गया था कि इनको बिहारी मतीराम देव, और चौथा अगर तो सेनापति होगा तो सबसे पहले आएगा, अगर पद्माकर होगा तो सबसे लास्ट में आएगा, बाकी बीच का क्रम यही रहने वाला है। ठीक है, इस तरीके से एग्जैक्ट अभी प्रश्न मालूम नहीं चल रहा है कि चौथे जो कौन थे, लेकिन ये तीन इसी क्रम में रहेंगे। ठीक है, सेनापति आएगा तो सबसे पहले और पद्माकर आएगा तो सबसे अंत में, शायद वो दो थे या कोई और था, तो बाकी आपने इसको करेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो नेक्स्ट है देखिए हम देख लेते हैं कि मिलान के लिए ही पूछा था। देखिए वाद विवाद संवाद, तो ये किसका था? ये नामवर सिंह का था। आचरण की सभ्यता अध्यापक पूर्ण सिंह के निबंध हैं। आस्था और सौंदर्य ये रामविलास शर्मा का था। ठीक है, तो एक और था वो भी आपने देख लेना है कि वो कौन सा था, लेकिन अगर इनमें से आपको एक आधा आ जाता है तो आपका प्रश्न जो है वो सौ प्रतिशत सही है। नेक्स्ट देखिए, ब्रज का कृष्ण काव्य नामकरण और काल विभाजन किसने किया? तो देखिए ये जो आपका जो चौथा कालक्रम चाल कालक्रम था वो था आपका जॉर्ज ग्रियर्सन ने, इन्होंने इसको चौथा जो आपका अपना क्रम माना है कालक्रम में। तो सरस्वती पांडे में ही आपको ये चीज़ मिल जाएगी कि वहाँ पर देखना आपने जहाँ पर काल विभाजन और नामकरण की जिक्र हुआ है वहाँ पर सबसे पहले जो ग्रियर्सन ने किया था तो इन्होंने ही ब्रज का कृष्ण काव्य नामकरण किया है। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होना था ग्रियर्सन होना था। नेक्स्ट है देखिए पात्र मिलाने के बाद फिर से पूछा गया है, जो कहानी के पात्र हैं दुलाई वाली देखिए उसमें नवल किशोर है, ये आपने अगर सही मिला दिया तो पूरा का पूरा आपका सही हो जाना था प्रश्न। ठीक है, तो पात्रों के मिलान से ज़्यादा प्रश्न पूछे गए थे, हालांकि उतने टफ नहीं थे, लेकिन फिर भी अगर किसी ने ना पढ़ा हो तो उसके लिए थोड़ा सा टफ हो सकता था, लेकिन फिर भी पेपर में जो वाले प्रश्न अभी देखिए याद हैं, जितने प्रश्न इतने अमूमन बहुत कम होता है कि इतने प्रश्न याद रहें, लेकिन फिर भी देखिए हम तीस प्रश्न अभी तक याद कर चुके हैं कि इस तरीके के प्रश्न कुछ पूछे गए थे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए अज्ञेय की रचनाओं को क्रमानुसार रखें, तो ये वाला प्रश्न भी इजी था एक तरीके से। जो देखिए इसमें इत्यलम उन्नीस सौ छियालीस में था, कितनी नावों में कितनी बार उन्नीस सौ सड़सठ, महावृक्ष के नीचे उन्नीस सौ सतहत्तर, नदी की बांक छाया उन्नीस सौ इक्यासी। तो इस तरीके से ये प्रश्न पूछा गया था, इनको आगे पीछे करके इनको आपने सही क्रम में रखना था। नेक्स्ट देखिए दब साहब पयास किसकी रचना है, तो ये माइल धवल की थी, ये भी आपको सरस्वती पांडे में मिल जाएगा। मतलब बहुत सारे प्रश्न देखिए सरस्वती पांडे जैसी बुक से ही क्लियर हो रहे हैं। अगर आप UGC NET Hindi की तैयारियां कर रहे हैं दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के लिए जो आपका पेपर सही तरीके से हो, तो आप Hindi Sahitya Warta चैनल के साथ जुड़िए, वहाँ पर हम कंप्लीट जो पूरे की पूरी तैयारियाँ आपको करवाएंगे। और इस बार हमारा जो पूरा का पूरा हम कोशिश करेंगे कि सिलेबस कंप्लीट करेंगे, क्योंकि पीछे वाले जो अभी वाला जो नेट था उसके लिए हमारा जो सिलेबस वो पूरा नहीं हो पाया था। आगे हम कोशिश करेंगे कि इसको और तेज़ी से करें और जो भी हमारी कमियां इस बार रही हैं उनको हम आगे ना दोहराएं। ठीक है, तो बहुत सारे प्रश्न हमारे जो साहित्य वार्ता चैनल था उससे ही कहीं ना कहीं जो हमने करवाए हैं उससे, और एक तरीके का आइडिया हम दे देते हैं कि इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं और बहुत उपयोगी लेक्चर्स आपके लिए लेकर हम आएंगे।
नेक्स्ट है देखिए अनुच्छेद 343 के संबंध में सत्य कथन आपने बताना था कि कौन कौन से थे। ये वाली बातें भी हमने अपनी जो लेक्चर में डिस्कस की थी, जो भाषा संबंधी हमारा लेक्चर है वहाँ पर देखिए संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यही 343 में है। और भारतीय अंकों का रूप अंतर्राष्ट्रीय होगा, इसका जिक्र भी कहाँ है, 343 में अनुच्छेद में ही है। लेकिन उसके अलावा देखिए दो पंक्तियाँ और पूछी गई थी कि 344 के संबंध में थी वो, कि जो राष्ट्रपति के द्वारा किसका राजभाषा आयोग का गठन किया जाता है, ये 344 में था। जबकि आपका देखिए दूसरा जो न्यायालयों की भाषा के बारे में पूछा गया था वो था आपका 348 में। तो ये वाली जो पंक्तियाँ थी, दो पंक्तियाँ इसमें सही होनी थी, राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी, और नेक्स्ट आपका भारतीय अंकों का जो रूप होगा वो क्या होगा, अंतर्राष्ट्रीय होगा। तो देखिए इसके अलावा जो प्रश्न एक तरीके इस तरीके से पूछा गया था कि शायद वो आपका एक तो पूछा गया था कबीरदास जी से कि मैं कहता कागद की लेखी, इस तरीके से उनकी ये पंक्ति दी गई थी, इसमें इन्होंने क्या चीज़ वर्णित नहीं की है, तो वो भी इजी था, उसमें देखना था आपने तीन चीज़ें इसमें थी और एक चीज़ नहीं थी। फिर आदिवासी विमर्श से भी था और स्त्री विमर्श से भी एक प्रश्न थे, तो वो भी ज़्यादा मुश्किल वाले प्रश्न वैसे नहीं होने चाहिए थे, है ना। तो सिंपली आपने उसमें थोड़ा सा उसमें दिमाग लगाना था, ठीक है। नई कविता के संबंध में एक पंक्ति पूछी पूछी गई थी। फिर आपका जो जयशंकर प्रसाद का नाटक है देखिए, है ना, चंद्रगुप्त, उसमें कौन कौन से जो गीत आए हैं उनका जिक्र भी किया गया था। और एक प्रश्न और था जैसे आपका आई ए रिचर्ड्स के संबंध में जो गलत पंक्ति थी वो कौन सी थी, गलत या सही, इस तरीके से प्रश्न था। एग्जैक्ट अभी याद नहीं आ रहा है कि कौन सी वो पंक्तियाँ थी। फिर उसके बाद देखिए एक प्रश्न इस तरीके से पूछा गया था कि कौन सी रचनाएं हरिशंकर परसाई की हैं या नहीं हैं। तो अगर तो हैं पूछा होगा तब होगा आपका कि आपका एक तो आपका जो तुलसीदास चंदन से एक वो वाली थी उनकी, और दूसरा अपनी अपनी बीमारी, तो ये दो उनके उनकी रचनाएं हैं। अगर नहीं पूछी गई हैं तो इनके अलावा जो दो थी वो उसका उत्तर होना था। तो दोस्तों इसके अलावा देखिए तो दस प्रश्न हमारे उसके थे, कॉम्प्रिहेंशन के थे, तो वो प्रश्न मुझे लगता है कि बिल्कुल ईजी थे और उनको हर एक बच्चा आसानी से कर सकता था। लेकिन फिर भी जो परीक्षा का एक दबाव रहता है वो अगर ना हो, ठीक है, तो तब हम उस पेपर को अच्छे से कर सकते थे। अगर किसी के पास समय की कमी थी, क्योंकि पेपर में कुछ एक प्रश्न बहुत लंबे लंबे थे जिनको पढ़ने में बहुत टाइम लग रहा था, ठीक है, तो फिर भी अगर किसी ने अच्छे तरीके से रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को किया होगा तो लगभग लगभग दस में से उसने कम से कम सात या आठ प्रश्न वो ठीक करके ही उसमें आएगा, क्योंकि बहुत सारे प्रश्न मुझे ऐसा लगा कि वो बिल्कुल टू द पॉइंट पूछे गए थे, है ना, तो इस तरीके से था। और उसके अलावा स्थापना और तर्क से पाँच प्रश्न पूछे गए थे, पाँच या छः इस तरीके से ही रहे। तो ये कुल मिला के लगभग हमने देखिए तैंतीस दस तैंतालीस पाँच अड़तालीस मतलब पचास के आसपास प्रश्नों को हम डिस्कस अभी कर चुके हैं। तो फिलहाल इतने ही प्रश्न जो याद थे और जो अपने दोस्तों के ज़रिए हमें मालूम हुए, और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको लगता है कि इसके अलावा भी कुछ एक प्रश्न और थे जो आपको याद हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे बताइए। और इस बार का पेपर जो है शायद थोड़ा सा बढ़ने के आसार लग रहे हैं कि परीक्षा की जो हमारी जो कट ऑफ है वो थोड़ी सी बढ़ सकती है, लेकिन फिर भी कुछ कह नहीं सकते। ये शाम वाली जो शिफ्ट थी उसको ही हमने डिस्कस किया है। सुबह की शिफ्ट के बारे में अगर जानकारी है किसी को तो वो भी बता सकते हैं कि किस तरीके के प्रश्न उसमें रहे। और फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों, जल्द ही आपके बीच में हाजिर होंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। शुक्रिया। जय हिंद। Hope for the best and happy Diwali once again.